नमस्कार दोस्तों, मैं युवराज स्वागत करता हूं आपका इस ऑनलाइन यूट्यूब चैनल पर। हम बात कर रहे हैं यहाँ पर राजस्थान का इतिहास और राजस्थान के इतिहास में आज हम जिक्र करने वाले हैं गुर्जर प्रतिहार वंश की। गुर्जर प्रतिहार वंश जो कि राजस्थान का सबसे प्राचीन वंश है और इस गुर्जर प्रतिहार वंश की उत्पत्ति भी उसी तरह हुई जिस तरह अदर राजपूत वंश की उत्पत्ति हुई, यानी कि अग्निकुंड के दौरान जो आबी आबू पर्वत पर जो अग्निकुंड किया गया उसी के दौरान इस गुर्जर वंश की भी उत्पत्ति की गई। ठीक है, तो गुर्जर प्रतिहार वंश प्रारंभ में क्या थे? ये प्रतिहार थे। क्या थे ये? प्रतिहार थे। लेकिन बाद में गुजरात्रा, जिसे वर्तमान में आप गुजर गुजरात कहते हैं, गुजरात्रा के निवासी होने के कारण ये क्या कहलाए? गुर्जर प्रतिहार कहलाए। क्या कहलाए? गुर्जर प्रतिहार कहलाए। क्या कहलाए? गुर्जर प्रतिहार कहलाए। चूंकि ये राजस्थान का सबसे प्राचीन राजवंश है, प्राचीन राजवंश है, इसलिए इसके बारे में कुछ जानकारियां मिल पाई, जैसे कि पुलकेशिन सेकंड द्वारा कुछ अभिलेख लिखवाए गए। पुलकेशिन सेकंड द्वारा कुछ अभिलेख लिखवाए गए, जिनमें से एक ऐहोल अभिलेख भी है। तो ऐहोल अभिलेख से जो जानकारियां प्राप्त हुई वो गुर्जर प्रतिहार वंश के बारे में जानकारी बताती है। ठीक है, तो प्रतिहार वंश जो कि जिसकी उत्पत्ति अदर राजपूत वंश की तरह ही हुई, यानी अग्निकुंड से इनकी उत्पत्ति की गई, जबकि राजस्थान का सबसे प्राचीन राजवंश था और इसी गुजरात्रा के निवासी होने के कारण इस वंश को गुर्जर प्रतिहार कहने लगे। पुलकेशिन सेकंड के द्वारा लिखे गए ऐहोल अभिलेख से इस गुर्जर प्रतिहार वंश की जानकारी मिलती है। और इसी गुर्जर प्रतिहार वंश जिसके बारे में चीनी यात्री ने, चीनी यात्री जिनका नाम था हैनसांग, इन गुर्जर प्रतिहार वंश के बारे में चीनी यात्री हैनसांग ने कुचेलो शब्द का प्रयोग किया। कुचेलो शब्द से इसे प्रतीत किया। किसे? गुर्जर प्रतिहार वंश को। कुचेलो नाम, नामक सबसे प्रतीत किया किसने? चीनी यात्री हैनसांग ने। वहीं अगर हम बात करें गुर्जर प्रतिहार वंश थी, गुर्जर प्रतिहार वंश की शाखाओं की अगर हम बात करें तो संपूर्ण शाखाएं बताई जाती है टोटल 26। तो 26 शाखाओं का वर्णन यहाँ किया गया है। इनमें से तीन शाखाएं महत्वपूर्ण हैं, जो कि मंडोर, ठीक है, मंडोर पड़ता है कहाँ? जोधपुर में, ठीक है। वहीं दूसरी शाखा जो है वो है भीनमाल। कहाँ पड़ती है ये भीनमाल? भीनमाल कहाँ है? जालोर में। कहाँ है?
झालोर में। वहीं अगर तीसरी शाखा की बात करें तो वो है कन्नौज में। कहाँ है? कन्नौज। और कन्नौज मतलब कहाँ? यूपी स्टेट में, वर्तमान के उत्तर प्रदेश में कन्नौज पड़ता है, कन्नौज डिस्ट्रिक्ट। तो इस तरह से 26 शाखाएं बताई गई गुर्जर प्रतिहार वंश की, जिनमें से तीन शाखाएं काफ़ी महत्वपूर्ण है, मंडोर, भीनमाल, कन्नौज, जो कि यूपी में पड़ता है। अब जो इस वंश में जो हमें देखना है वो यही देखना है कि किस तरह ये मंडोर और मंडोर से भीनमाल और भीनमाल से कन्नौज पहुंचते हैं। कौन? गुर्जर प्रतिहार वंश। प्रतिहार वंश जो कि सबसे प्राचीन राजवंश है और ये पहले प्रतिहार थे, गुजरात के निवासी होने के कारण ये गुर्जर प्रतिहार कहलाए। पुलकेशिन सेकंड के ऐहोल अभिलेख से गुर्जर प्रतिहार वंश के बारे में कुछ जानकारियाँ मिलती है महत्वपूर्ण। और चीनी यात्री हैनसांग ने इसे कुचेलो सबसे प्रतीत किया, किसे? गुर्जर प्रतिहार को। वहीं इतिहास में गुर्जर प्रतिहार वंश की 26 शाखाओं का वर्णन, इनमें से तीन शाखाएं काफ़ी महत्वपूर्ण हैं, मंडोर, भीनमाल और कन्नौज। ये तीनों शाखाएं हम पढ़ेंगे। पहले ये मंडोर, मंडोर से किस तरह ये भीनमाल पहुंचते हैं और भीनमाल के बाद किस तरह ये कन्नौज चले जाते हैं। कौन? गुर्जर प्रतिहार वंश के शासक। जैसा कि हमने अब तक के हर राजवंश के बारे में ये देखा था कि प्रत्येक राजवंश की संस्थापक या उसकी स्थापना किसी न किसी शासक या किसी न किसी मूल पुरुष द्वारा की गई थी, उसी तरह गुर्जर प्रतिहार वंश के संस्थापक भी माने गए हैं। और यहीं पर इस समय जोधपुर के, जोधपुर के एक शिलालेख है जिसे क-, जिसका नाम है घटियाली शिलालेख। कौन सा शिलालेख है? घटियाली शिलालेख। तो घटियाली शिलालेख के अगर अनुसार माने, अगर घटियाली शिलालेख के अनुसार जाने, उसकी बात माने, तो घटियाली शिलालेख जो कि जोधपुर में पाया जाता है। देखो भाई, बात ऐसी है कि जो शिलालेख, अभिलेख, उनसे ही हम इतिहास का पता चलता है। इसलिए शिलालेख, अभिलेख जो प्रूफ इनके जो स्रोत हैं, उन्हीं से हमें किसी वंश या किसी राज्य, किसी राज्य के इतिहास के बारे में पता चलता है। तो वहीं जोधपुर के एक शिलालेख थे घटियाली शिलालेख। कौन सा शिलालेख है? घटियाली शिलालेख। तो इस घटियाली शिलालेख से या इसके अनुसार गुर्जर प्रतिहार वंश की कुछ बातें, अहम बातें बताई गई है इसके अंदर। तो उसके अनुसार गुर्जर प्रतिहार वंश का जो संस्थापक बताया गया है, गुर्जर प्रतिहार वंश का जो संस्थापक बताया गया है वो है हरीशचंद्र। कौन? हरीशचंद्र। कौन है भाई? हरीशचंद्र, जिसे दूसरे और नाम से जाना जाता है रोहिलिदी। ठीक है, तो अगर घटियाली शिलालेख के अनुसार अगर बात करें तो संस-, इसके संस्थापक गुर्जर प्रतिहार वंश के संस्थापक माने गए हरीशचंद्र। हरीशचंद्र या इन्हें रोहिलिदी के नाम से भी जाना जाता है। और इन्हीं हरीशचंद्र जिसे गुर्जर प्रतिहार वंश का संस्थापक माना गया है, इनके दो पत्नियां बताई गई है। कितनी पत्नियां हैं? दो पत्नियां बताई गई हैं इनकी, इनमें एक का नाम तो है शत्राणी। क्या नाम है? शत्राणी भद्रा। ठीक है, वही दूसरी पत्नी है ब्राह्मणी। कौन है? ब्राह्मणी। तो हरिश्चंद्र की दो पत्नियां बताई गई है, एक तो शत्राणी भद्रा, वहीं दूसरी पत्नी ब्राह्मणी। तो जो शत्राणी भद्रा है उनके चार पुत्र बताए गए हैं। कितने पुत्र बताए गए हैं? चार पुत्र। तो हम जान लेते हैं उन पुत्रों को। तो भोगभट्ट, वहीं दूसरा पुत्र है कदक, कदक, ठीक है, वहीं तीसरा पुत्र है द, ठीक है, और वहीं चौथा पुत्र है रज्जिल। कौन है? रज्जिल, ठीक है। तो भोगभट्ट, कदक, ध और रज्जिल इसके पुत्र माने गए हैं। किनके? के। वहीं अब हरिश्चंद्र है, हरिश्चंद्र की मृत्यु के बाद में अगले शासक बन जाएंगे कौन? रज्जिल। कौन बन जाएंगे? रज्जिल। हम देख लेते हैं कि जैसे बाकी जो सारे वंश थे उसी वंश के वंशों की तरह गुर्जर प्रतिहार वंश के भी संस्थापक हुआ करते थे। तो जोधपुर घटियाली शिलालेख की बात माने तो इसके अनुसार गुर्जर प्रतिहार वंश के संस्थापक माने गए हरिश्चंद्र नाम एक ब्राह्मण, जिन्हें रोहिलीदी नाम से भी जाना जाता है। इनकी दो पत्नियां थी, एक का नाम शत्राणी, वही दूसरी पत्नी का नाम था ब्राह्मणी। तो शत्राणी के चार पुत्र बताए गए हैं, भोगभट्ट, कदक, द और रज्जिल। ये चार पुत्र बताए गए हैं किनके? हरिश्चंद्र और जिनकी पत्नी शत्राणी भद्रा के मध्य चार पुत्र बताए गए हैं। उन्हीं हरिश्चंद्र के बाद में उनके पुत्र रज्जिल शासक बने। जैसे कि हमने देखा भी था कि हरिश्चंद्र हरिश्चंद्र के पुत्रों में से एक रज्जिल नामक पुत्र भी हुआ करते थे। तो हरिश्चंद्र के बाद में इस वंश के शासक बने रज्जिल। और करीबन रज्जिल का जो समय बताया गया वो बताया गया है 560 ईस्वी के लगभग, इसके आसपास का समय बताया गया है रज्जिल। रज्जिल जिसका समय बताया गया है 560 ईस्वी के आसपास। और इन्हीं रज्जिल ने क्या किया, मंडोर को, मंडोर को अपनी राजधानी बनाई। क्या बनाई? अपनी राजधानी बनाई। राजधानी बनाई किसे? जोधपुर के मंडोर को अपनी राजधानी बनाए रज्जिल। देखो हमने देखा हरिश्चंद्र, हरिश्चंद्र ने इस, इस वंश के संस्थापक थे और इनके पुत्र रज्जिल ने क्या किया, अपनी एक राजधानी बनाई। मतलब जोधपुर तक ये आ चुके हैं। कौन? गुर्जर प्रतिहार वंश। और इन्हीं रज्जिल को इनके दरबार में एक नरहरि नामक ब्राह्मण रहा करते थे। कौन रहा करते? नरहरि नामक एक ब्राह्मण रहा करते थे। तो नरहरि ब्राह्मण ने इन्हें क्या एक उपाधि दी, और वो उपाधि थी राजा की उपाधि। कौन सी उपाधि दी? राजा की उपाधि दी। किसने दी भाई? नरहरि नामक ब्राह्मण, जो कि इनके राज दरबार रहता था। किनके में? रज्जिल के। इन्होंने क्या किया, इसे राजा की उपाधि दी कि इन्होंने नरहरि ब्राह्मण ने। और इन्हीं रज्जिल ने अपने समय या अपने राज्यकाल में राजसूय यज्ञ करवाया। क्या करवाया? राजसूय यज्ञ का आयोजन करवाया। राजसूय यज्ञ का आयोजन करवाया किन्होंने? रज्जिल ने राजसूय यज्ञ का आयोजन करवाया। और इन रज्जिल के बाद उनके पुत्र शासक हुए नरभट्ट। कौन हुए? नरभट्ट शासक हुए। और जब नरभट्ट शासक थे तो नरभट्ट शासक के लिए चीनी यात्री हैन सांग ने चीनी यात्री हैन सांग ने एक प्रतीक, इनके लिए एक शब्द कहा, वो था पेलोपेली। क्या शब्द कहा? पेलोपेली। पेलोपेली कहा किसने कहा? हैन सांग ने। हैन सांग चीनी यात्री ने रज्जिल के पुत्र नरभट के लिए एक शब्द कहा, वो था पेलोपेली। पेलोपेली बोले तो महाशक्तिशाली। किसका अर्थ क्या होता है? महाशक्तिशाली। तो ये एक शब्द, ये हम कह सकते हैं कि पेलोपेली किस उपमा किसने दी? हैनसांग ने दी। किसको दी? रज्जिल के पुत्र नरभट को दी। वहीं अगर हम दोबारा फिर से रिपीट करें तो हरिश्चंद्र के बाद में शासक बन जाते हैं उसके पुत्र रज्जिल। रज्जिल ने लगभग 560 से आसपास का समय, 560 ईस्वी के आसपास का समय ये शासक बने कौन? रज्जिल। और मंडोर को अपनी राजधानी बनाई। किन्होंने बनवाई? रज्जिल ने बनाई मंडोर को। मतलब हम कह सकते हैं कि ये मंडोर तक पहुंच चुके हैं कौन? गुर्जर प्रतिहार वंश। ठीक है। और नरहरि नामक ब्राह्मण जिनके राज्य में रहते, इनके राज दरबार में रहते, उन्होंने इसे राजा की उपाधि दी। किसे दी? रज्जिल को राजा की उपाधि दी। और इसी रज्जिल गुर्जर प्रतिहार वंश के शासक रज्जिल ने राजसूय यज्ञ का आयोजन करवाया और इसके बाद में इसका पुत्र नरभट्ट शासक बना, जिसके समय या हम कह सकते हैं कि नरभट्ट शासक बना। इसके बाद में जहाँ पर या हम कह सकते हैं कि जिसे हैनसाक चीनी यात्री ने पेलोपेली की एक उपमा दी। पेलोपेली का अर्थ होता है महाशक्तिशाली। कहा किसने? हैनसांग ने। किसे कहा? रज्जिल के पुत्र नरभट्ट को। रज्जिल के बाद में नरभट्ट शासक बने और नरभट्ट के बाद में उसी वंश के अंदर एक प्रतापी शासक बने जिन्हें नागभट्ट फर्स्ट के नाम से जाना जाता है। नागभट्ट फर्स्ट के नाम से जाना जाता है। और इनका अगर समय का अनुमान लगाए, राज्य शासन का अनुमान लगाए, तो इनका कार्यकाल था 730 ईस्वी से लगभग 760 ईस्वी ईस्वी तक का नागभट्ट का समय काल का अनुमान लगाया जा सकता है। तो नागभट्ट जिसे या हम कह सकते हैं नागभट्ट को नारायण की मूर्ति, नारायण की मूर्ति का प्रतीक माना जाता है। मूर्ति का प्रतीक, प्रतीक माना जाता था, माना जाता था किसे? नारायण की मूर्ति का प्रतीक माना जाता था नागभट्ट फर्स्ट, जो कि इस गुर्जर प्रतिहार वंश में शासक बने 730 ईस्वी में। नारायण की मूर्ति के समान इन्हें माना जाता था और इनके दरबार को नागवलोक दरबार कहते थे। क्या कहते थे? नागवलोक दरबार इनके राज्य दरबार को कहते थे। किनके दरबार को? नागभट्ट सेकंड के राज्य दरबार को कहते थे नागवलोक दरबार। क्या कहते थे? नागवलोक दरबार। और इन्हीं नागभट्ट सेकंड ने अपनी राजधानी बनाई, या हम कह सकते हैं नागभट्ट सेकंड के समय या इन्होंने भीनमाल, भीनमाल जो कहाँ पर है? जालोर में है, को अपनी राजधानी बनाई। क्या बनाई? अपनी राजधानी बनाई। इससे पहले राजधानी कौन सी थी? इससे पहले राजधानी थी मंडोर, जो बनवाई गई थी इनके द्वारा, रज्जिल के द्वारा। अब मंडोर से ये भीनमाल तक जा चुके हैं। कौन? गुर्जर प्रतिहार वंश के शासक। और भीनमाल को अपनी राजधानी बना ली किन्होंने? नागभट्ट नागभट्ट फर्स्ट ने। नागभट्ट फर्स्ट के समय एक घटना घटी, वो ये था कि नागभट्ट फर्स्ट जो कि निसंतान हुआ करते थे। क्या थे ये? निसंतान थे। जब निसंतान थे तो किसी पुजारी ने, हम कह सकते किसी ज्योतिषी ने, इन्होंने इन्हें एक एडवाइस किया, या हम कह सकते हैं इनको एक राय मशवरा दिया है, क्यों ना आप एक यज्ञ करवाए। और उस यज्ञ का नाम था हिरण्य गर्भाधान यज्ञ। क्या नाम था? हिरण्य गर्भाधान यज्ञ। यदि आप हिरण्य गर्भाधान यज्ञ करवाएंगे तो हो सकता है आपको एक पुत्र की प्राप्ति हो जो आगे आपके वंश को और इस राज्य को कारगर साबित कर सके या आगे तक इसे चलाए। ठीक है, तो निसंतान होने के कारण क्या किया? गर्भाधान यज्ञ का आयोजन करवाया। यज्ञ का आयोजन करवाया किन्होंने? नागभट्ट फर्स्ट ने। और इस यज्ञ के आयोजन में इन्होंने राष्ट्रकूट शासक को आमंत्रित किया। राष्ट्रकूट शासक, राष्ट्रकूट वंश जो कि दक्षिण भारत का वंश था, इस राष्ट्रकूट के शासक उस समय हुआ करते थे दंती दुर्ग। कौन हुआ करते थे? दंती दुर्ग। दंती दुर्ग को क्या किया? आमंत्रित किया। और किस में आमंत्रित किया? जब उन्होंने ये आयोजन किया किसका? हिरण्य गर्भाधान यज्ञ का। जब इनको पुत्र प्राप्ति नहीं हो रही थी तो उन्होंने क्या किया? हिरण्य गर्भाधान यज्ञ का आयोजन किया और उसमें राष्ट्रकूट के शासक दंती दुर्ग को आमंत्रित किया। लेकिन इस यज्ञ के बाद में भी क्या हुआ? इनको पुत्र की प्राप्ति नहीं हुई। पुत्र की प्राप्ति नहीं हुई, फिर भी इन्हें पुत्र की प्राप्ति नहीं हुई तो इन्होंने क्या किया? अंत में अपने भतीजे, इनके भतीजे थे, भतीजे का नाम था कक्कुक, अपने भतीजे कक्कुक को उत्तराधिकारी घोषित किया। उत्तरा उत्तराधिकारी घोषित किया किसे? अपने भतीजे कक्कुक को उत्तराधिकारी घोषित किया। किसने किया? नागभट्ट फर्स्ट ने। और इन्हीं कक्कुक का विवाह करवा दिया दंती दुर्ग की पुत्री, दंती दुर्ग की पुत्री भूमिका देवी के साथ। किसके साथ? भूमिका देवी के साथ। विवाह किसका करवाया? कक्कुक का विवाह करवाया किसके साथ? भूमिका देवी, जो कि पुत्री हुआ करती थी किसकी? दंती दुर्ग की। कक्कू जो भतीजा किसका था? नागभट्ट फर्स्ट का। तो देखो हम एक बार फिर से देख लेते हैं, नागभट्ट फर्स्ट जो कि शासक बनते हैं 730 ईस्वी में, लगभग 760 ईस्वी तक ईस्वी तक उन्होंने शासन किया। ये समय का अनुमान इनका लगाया गया। नारायण नारायण की मूर्ति का प्रतीक इन्हें माना जाता था कि इन्हें नागभट्ट फर्स्ट जो कि प्रतिहार वंश के एक प्रतापी शासक हुए। और इनके दरबार को, इनके राज्य दरबार को क्या कहते थे? नागवलोक का दरबार। क्या कहा जाता था?
नागवलोक का दरबार। ध्यान दे, पूछा जा सकता है कि नागवलोक दरबार किसके, किस शासक के समय को कहा जाता था? तो किसको कहा जाता था? नागभट्ट के राज्य दरबार को कहा जाता था। वहीं पर इन्होंने क्या किया, अपनी राजधानी को मंडोर से कहाँ ले गए? ये भीनमाल जालोर तक ले गए। भीनमाल जालोर तक अपनी राजधानी, या हम कह सकते हैं कि भीनमाल जालोर को नागभट्ट फर्स्ट ने अपने समय की राजधानी घोषित की, राजधानी बनाई। अब यहाँ पर नागभट्ट फर्स्ट निसंतान थे, निसंतान थे, तो ब्राह्मणों के राय मसूरे से उन्होंने क्या किया, हिरण्य गर्भाधान यज्ञ करवाया ताकि इनको पुत्र प्राप्ति हो, लेकिन फिर भी इनको पुत्र प्राप्ति नहीं हुई। गर्भाधान यज्ञ कराने के बाद भी इनको पुत्र प्राप्ति नहीं हुई। तो इस हिरण्य गर्भाधान यज्ञ के दौरान इन्होंने राष्ट्रकूट शासक, राष्ट्रकूट जो कि दक्षिण भारत का वंश था, राष्ट्रकूट के शासक दंती दुर्ग को आमंत्रित किया। जब इनको पुत्र की प्राप्ति नहीं हुई, इसके बाद इन्होंने अपने भतीजे कक्कुक को अगला उत्तराधिकारी घोषित किया, जो कि जरूरी था क्योंकि नागभट्ट फर्स्ट के साथ मृत्यु के बाद में अगला कोई शासक होने वाला था, तो वो कौन था? इनका भतीजा कक्कुक। इन्होंने क्या किया, अपने भतीजा ने अगला उत्तराधिकारी प्रतिहार वंश का कक्कुक कक्कुक का विवाह करवा दिया राष्ट्रकूट के शासक दंती दुर्ग, जिन्होंने आमंत्रित किया गया था हिरणा गर्भाधान यज्ञ के, जब इनके मेहमान बन के आए थे, तो उन्हीं की पुत्री भूमिका देवी के साथ विवाह किसका कर दिया गया? कक्कुक का। किसका विवाह कर दिया गया? कक्कुक का। किसके साथ? भूमिका देवी, जो कि पुत्री किसकी थी? दंती दुर्ग। दंती दुर्ग कौन था? राष्ट्रकूट, यानी दक्षिण भारत के राष्ट्रकूट का शासक हुआ करते थे दंती दुर्ग, जो कि आए हुए थे नागभट्ट फर्स्ट के द्वारा आयोजन किए गए हिरण्य गर्भाधान यज्ञ में। तो इसी तरीके से नागभट्ट फर्स्ट के बाद में शासक बन जाते हैं कौन? कक्कुक। जब नागभट्ट फर्स्ट की मृत्यु के बाद में कक्कुक शासक बने, कौन बने? कक्कुक। कक्कुक शासक बने। तो ये वही कक्कुक थे जिन्होंने जोधपुर के मंडोर में विजय स्तंभ की स्थापना की। जोधपुर का जो मंडोर था, जो इनकी प्रथम राजधानी थी मंडोर, उस मंडोर में उन्होंने क्या किया? विजय स्तंभ बनवाया। क्या बनवाया? विजय स्तंभ बनवाया। विजय स्तंभ बनवाया। किन्होंने बनवाया? कक्कुक ने बनवाया। कहाँ का बनवाया? जोधपुर के मंडोर में विजय स्तंभ बनवाया। किसके द्वारा बनवाया गया? नागभट्ट फर्स्ट के उत्तराधिकारी कक्कुक के द्वारा बनवाया गया जोधपुर के मंडोर का विजय स्तंभ।